हमारी आध्यात्मिक यात्राओं में सबसे बड़ी प्रेशानी इंफ्रास्रक्टर के अभाव की भी होती है जैसे कि बना रसाने वाले आत्री सहर से बार मने इस स्वर मंदिर में जरू जाना चाहेंगे लेकिन अगर उनके लिए आज जैसी सड़के ना होती तो चाहकर भी अपनी इच्छा पूरी नहीं कर सकते हैं लेकिन अब स्वर्वेद मंदिर बना रसाने वाले सद्दानों के लिए एक प्रमुक्सान बनकर उबरेगा इससे आसपास के सभी गावों में व्यावसाय और रोजगार के अउसर बनेंगे लोगों की उन्नती के रास्ते खुलेंगे मेरे परिवार जनों विहंगम योग संस्तान जीतने हमारे आत्मिक कल्यान के लिए समर्पित है उतना ही समाज की सेवा के लिए भी संक्रिय रहा यही सदाफल देव जी जैसे महर्ची की परंपरा भी है सदाफल देव जी योग निष्ट संत होने के साथ ही आजादी के लड़ाई लड़ने वाले स्वतंत्रता संग्राम से नानी भी थे आज आजादी के हम्रितकाल में उनके संकल्पों को आगे बढ़ाना उनके हर एक अनिवाई का दाईत्व है मैं पिछली बार जब आपके बीच आया था तो मैंने देश की कुछ अपेक्छाएं भी आपके सामने रखी थी आज एक बार फीर मैं आपके सामने नव संकल्प रख रहा हूँ नव आग्रह रख रहा हूँ और अभी मुझे विज्ञान देवजी ने याद भी करवाया कि मैंने पिछली बार क्या कहा था मेरा पहला अगरह है पानी की बुंद बुंद बचाईए और जल सवरक्षन के लिए जादा से जादा लोगों को जागरूप करिए दूसरा गाउं गाउं जाकर लोगों को डिजीटल लेन देन के परती जागरूप करिए ओनलाइन पेमेंट सिखाईए तीसरा अपने गाउं अपने महले अपने शहर को स्वच्छता में नंबर वन बनाने के लिए काम करिए चौथा जितना हो सके आप लोकल को स्थानी या प्रोड़क को प्रमोग करिए मेडिन इंडिया प्रोड़क का ही इस्तमाल करिए पांचवा जितना हो सके पहले अपने देश को देखिए अपने देश में घुमिए और अगर दूसरे देश जाना हो तो जब तक पुरा देश नहीं देख लेते विदेशों में जाने का मन नहीं करना चाहिए और मैं आदकल तो यह बड़े-बड़े धन्ना सेठों को भी कहता रहता हूं कि विदेशों में जाकर के शादी क्यों कर रहे हो भाई तो मैंने कहा है वेडिन इंडिया हिंडिया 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 में शादी करो मैं छथी बात कहता हूं प्राकृती खेती के प्रती किसानों को जादा से जादा जागरूत करते रहे हैं मैंने या आगरभ पिछली बार भी आपसे किया था फिर इसे दोहरा रहूं यह धरती मा को बचाने के लिए बहुत जरूरी अभियान है मेरा साथ वागरह है मिलेट्स को स्री अन्न को अपने रोज मर्रा के खाने के जीवन में शामिल करें इसका खुब प्रतार पसार करें यह सुपरफूर है मेरा आठ वागरह है फिटनेस फिटनेस योग हो स्पोर्स हो उसे भी अपने जीवन का अभिन हिस्सा बनाईए और नवा अगरह है कम से कम एक गरीब परिवार का संबल बनिए उसकी मदद करिए यह भारत में गरीबी दूर करने के लिए जरूरी है आज कल आप देख रहे हैं विक्सित भारत संकल को यात्रा चल रही है मैं कल शाम को इससे जुड़े कारकम में शामिल हुआ हूँ अभी कुछ देर बाद यहां से मैं फिर विक्सित भारत संकल यात्रा में शामिल होने जा रहा हूँ इस यात्रा के प्रति जागरुकता फ्हलाने का दाइत्व आप सभी का भी है हर धर्म गुरु का भी है मैं चाहूंगा कि यह सभी हमारे व्यक्तिकत संकल भी बनने चाहिए गाओं विश्वत्य मात रह का जो आज़िए यह हमारे लिए आस्ता के साथ साथ गहवार का भी हिस भासा मनेगा तो भारत और तेजी से विक्सित होगा इसी भाव के साथ मआप सभी का आब बहुत-बहुत धनुइवाद करता हूं और पुछ संतों मुझे जोश्मान संम्मान दिया मैं उन Sonα अभी रुजय से धन्यवाद करता हूँ मेरे साथ बोले भारत माता की भारत माता की धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद माननी आपके प्रेरनादाई उद्ध बुधन के लिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को सुना अपने काशी में संदेश दिया किस तरीके से 2024 में फिर जनादेश रही होगा ये विश्वास जताया प्रधान मंत्री ने कि देश वासियों पर उन्हें इतना विश्वास है मौझूदा सरकार ने जो काम किया है 2024 का जाना देश भी उनी के पक्ष में होगा काशी में बोले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी तबाम बड़ी बाते आपके सामने देश विरासत पर गर्व करना है और यहां देश अपनी विरासत पर गर्व करना भूल गया था जीनियूस